हेलो एवरीवन, आज की वीडियो है बड़ी ही जानदार, शानदार एंड इम्पोर्टेंट। तो आज हम देखने वाले हैं ASCII and EBCDIC। होता क्या है? DID नहीं है guys, dance of dance India नहीं है, ये आपका EBCDIC है। Okay, ASCII is for the American Standard Code for the Information Interchange and this is extended binary code decimal interchange code. Okay, now ASCII समझते हैं, फिर EBCDIC समझेंगे, ठीक है। DIC, this code is a popular in the data communication, is used almost exclusively to represent in the micro computers. So basically एक चीज़ समझ में आई कि ASCII एक तरह से कोड्स होते हैं, जैसे कि पाँच छः नंबर होते हैं, या फिर ए बी सी डी होती है, या कोई स्पेशल कैरेक्टर होता है like less than, greater than, या प्लस या माइनस, ये सब अपन कंप्यूटर्स में लिखते हैं। इनको बिट फॉर्म में, यानी कि कंप्यूटर कैसे समझेगा, तो वो जीरो वन से समझता है गाइज। तो वो जीरो वन से समझता है, तो उसके लिए हमने ASCII बनाई है, जो क्या करती है, कंप्यूटर को समझाती है और हमारी अंडरस्टैंडिंग के लिए भी है कि थर्टी टू को कैसे रीड करता है कंप्यूटर, या फिर ए फॉर एप्पल को कैसे रीड करता है, स्मॉल ए को कैसे रीड करता है, किसी नंबर को, किसी कैरेक्टर को, या मैथमेटिकल सिंबल को कैसे रीड करता है कोई computer. That things is done by the ASCII. ASCII seven पहले आया था, then ASCII eight आया। देखो प्रोसीजर समझाता हूँ। ASCII सेवन आया, फिर EBCDIC आया, then ASCII eight आया, ठीक है। ASCII seven is a seven bit code. इसके अंदर देखो एक कैरेक्टर को शो करने के लिए सेवन बिट का यूज किया जाता है, एंड ये अलाउ करता है टू की पावर सेवन से होएगा, डेफिनेटली सेवन बिट हो तो वन ट्वेंटी एट कैरेक्टर्स ही आ पाते हैं। समय के साथ बहुत सारे ऐसे कैरेक्टर्स ऐड होने लगे, प्रॉब्लम्स क्रिएट होने लगी, तो फिर EBCDIC आता है आपका। The character code was developed by the I B M. तो एक आई बी एम कंपनी है, नाम सुना होगा आपने, उस कंपनी ने ये बनाया था EBCDIC, ठीक है। It is alpha numeric code, ठीक है, which stand for the extended binary code decimal interchange code, ये इसका फुल फॉर्म है। और मेन बात ये एट बिट है, यानी कि टू की power eight equal to two five six characters, लगभग डबल। तो टू फाइव सिक्स कैरेक्टर्स की इसके पास वो है रेंज, तो बहुत सारे कैरेक्टर, कैरेक्टर्स इसमें आ सकते हैं। So it is a eight bit character format to represent numbers, characters in the system and basically used for the large computer for the transforming alphanumeric data. Alphanumeric data को ट्रांसफर करने के लिए EBCDIC का यूज किया जाता है। It also uses the hexadecimal number system, is used as the shortcut notations for the memory dump and this result in the one to four reduction in the volume of the memory dump. ये छोड़ दो लाइन, कोई मतलब नहीं है, बस इतना समझो हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम को यूज़ करिए फॉर द शॉर्ट नोटेशन। ऊपर आते ऊपर आओ, पहले ऊपर आओ यार, नीचे किसे डायरेक्ट आ गए। ASCII एट आता है, फिर उसके बाद उसने बोला कि मैं स्टैंडर्ड वर्जन हूँ ASCII सेवन का, मेरे पास एट बिट है, टू की पावर एट से टू फिफ्टी सिक्स कैरेक्टर्स हैं, and ASCII also uses the decimal as a four to one shortcut notation for the memory dump. एक मिनट सर, एक मिनट, यहाँ देखो सर वन टू फोर रिडक्शन होता है वॉल्यूम का, यहाँ फोर टू वन होता है।
Got it? Is a short notation for the memory dump. तो जीरो से थर्टी वन को कैसे लिखोगे ASCII के अंदर, देख लो ध्यान से, एट बिट में three two four seven, okay sorry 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 one twenty eight के लिए देख रहे हैं तो ASCII सेवन का यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन कर रहा हूँ मैं, नोट फॉर ASCII एट। तो ठीक है, यहाँ से जीरो जीरो से स्टार्ट होता है एंड विद दिस थर्टी वन यहाँ काउंट होता है, थर्टी टू से यहाँ से फोर्टी सेवन स्पेशल कैरेक्टर्स आ जाते हैं, स्पेशल नॉन प्रिंटेबल आते हैं यहाँ पर, and forty eight to sixty four numbers आ जाते हैं आपके जीरो से नाइन में, एंड आपके मैथमेटिकल सिम्बल्स आ जाते हैं। कैपिटल ए की ए बी सी डी आपकी आ जाती है बड़ी, एंड ये इसका सिक्सटी फाइव टू नाइन्टी होता है। स्मॉल ए टू कैपिटल, हाँ sorry small A to small Z की आपकी होती है नाइन्टी सेवन से वन ट्वेंटी टू तक। तो ए को आपको इस तरह से लिख सकते हो, बी को इस तरह से लिख सकते हो, सी को इस तरह से लिख सकते हो। लाइक सिक्सटी फाइव को आप कैसे लिख सकते हो आपको पता है, मेरे को पता है thirty two sixteen eight four two one के रूल के अकॉर्डिंग बस बना लो। इसके आगे और सिक्सटी फोर, इसके आगे आप एड ऑन करते रहो अपने अकॉर्डिंग। तो सिक्सटी फोर है तो इधर वन, इधर वन, वन टू थ्री फोर, ये सब जीरो हो गए। तो फाइनली आपका आउटपुट, आपका काम हो जाएगा। तो कैपिटल ए के लिए एंड स्मॉल ए के लिए ये इस तरह से नाइन्टी सेवन से स्टार्ट हो रहा है, ninety eight, ninety nine and so on. मैंने देखो एग्जांपल भी दिया इंडिया, तो इंडिया में आई कैपिटल में ये सब, तो देखो सेवेंटी थ्री पर आई आ रहा है, सेवेंटी एट पे आ रहा है, सिक्सटी एट पे आ रहा है, अगेन सेवेंटी थ्री एंड सिक्सटी five. तो सेवेंटी थ्री को इस तरह से लिखते हैं, सिक्सटी थ्री को ऐसे लिखते हैं, सिक्सटी एट को इस तरह से लिखते हैं, सेवेंटी थ्री को तो अगेन इस तरह से लिखते हैं एंड सिक्सटी फाइव को इस तरह से लिखते हैं। तो हमने इंडिया का ASCII नंबर यहाँ पे लिख के दे दिया पूरा। सो जय हिंद जय भारत एक बार बोल दो कमेंट सेक्शन में, एंड ये आपने इंडिया लिख दिया, भारत भी लिख दो, एक ही बात है। तो E B C D I C का फॉर्मेट देखें अपन तो वही एट बिट का होता है, लेकिन इसके अंदर कोड डिजिट अलग रहती है and E B C D I C का हिंट इस तरह से रहता है, हेक्साडेसिमल इस तरह से शो करता है। तो इसके अपने अपने तरीके हैं। तो मेन आपको फीचर समझ में आ गए ASCII and E B C D I C के बारे में। Thank you so much watching this video, प्यार देने के लिए शुक्रिया। जय हिंद जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। ओके।